बोलता है बेटा, क्यों? क्योंकि मोस्ट, ये देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, नियो डार्विनिस्ट, मतलब इसकी थ्योरी को मानने वाले जो थे Huxley, Weismann, Haeckel, G G Thomson, ये सारी चीज, सारे लोगों ने नेचुरल सिलेक्शन की थ्योरी को अप्रूव किया। वेरी क्लियर। इसके बाद भी बहुत सारे ऐसे साइंटिस्ट थे, R A Fisher, Sewall Wright and Mayr, इन लोगों ने मॉडर्न सिंथेटिक या फिर Neo Darwinism को और ज़्यादा अच्छे वे में एक्सप्लेन करने की कोशिश किया बेटा, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ी-थोड़ी चीज़ें आपको याद रखनी है कि ये बहुत सारे साइंटिस्ट का कंट्रीब्यूशन था इसमें। इसमें ऐसा नहीं था, इसमें ये जो Neo Darwinism है इसमें म्यूटेशन थ्योरी को भी, अ, इंपॉर्टेंस दी गई थी। इसमें विजमैन की जो थ्योरी थी बेटा, जर्म प्लास की थ्योरी, उसको भी एक्सेप्ट किया गया था। हैकल, जे जे सैमसन, ठीक है, मेयर, सबको इंक्लूड किया गया था, है ना, ठीक है। इसके बाद ये भी पढ़ लीजिए बेटा, ये जो है ना, हम्म, ये पढ़िए।
Modern synthetic theory was designed by Huxley in 1942. Dobzhansky wrote a book, Genetics and Origin of Species. Wrote a book.
ठीक है बेटा, देखिए अब यहाँ पे रुक जाइए। देखिए जैसे कि यहाँ पे बोल रहा है कितनी सारी अच्छी अच्छी चीजें इसने बोला है, ठीक है। देखिए यहाँ पे लिखा है modern synthetic theory was designed in book of Huxley. मतलब इसको देखिए ऐसे होता है कि बहुत सारे ऑथर की थे-, अ, जो, अ, चैप्टर्स होते हैं एक ही बुक में लिखता है। फॉर एग्जांपल, अ, अगर मैं बहुत अच्छा, अ, बायोलॉजिस्ट हूँ, मैंने biology की एक बहुत अच्छी बुक लिखी है, ठीक है, लेकिन इसमें आपको पता है जूलॉजी में, जूलॉजी में और, अ, बो-, biology में बॉटनी भी आता है, तो बॉटनी के पार्ट कुछ रहेंगे वो मैं आरडीएस सर से लूँगा, और कुछ ऐसा जो बायोटेक्नोलॉजी है किसी और टीचर से लूँगा। तो इसमें जो पूरी ये जो बुक थी इसको पहले, सबसे पहले जो लिखा था उसने हक्सले ने लिखा था बेटा, एंड हक्सले ने सभी लोगों को इंक्लूड किया था उसमें। मतलब इसका ये पार्ट इससे लिया गया है, mutation theory is written by Hugo de Vries, Darwinism की नेचुरल सिलेक्शन थ्योरी है डार्विन ने दी है। इसके बाद फिर जो जर्म प्लास थ्योरी है इसको देने वाले साइंटिस्ट थे ऑगस्ट विजमैन। इस तरह से सबका कंट्रीब्यूशन ले लेके उसने पता है क्या एक अच्छी सी बुक लिख डाली जिसको डिजाइन किया था हक्सले ने, ठीक है, मॉडर्न सिंथेटिक थ्योरी, ठीक है।
तो इसको इसने लिखा था हक्सले ने 1942 में, ठीक है। इसके बाद डॉब्जोस्की, इसका नाम क्या है बेटा? Dobzhansky wrote a book on genetics and origin of species. इसने भी एक बुक लिखी है बेटा कि genetics and origin of species, Dobzhansky ने लिखा है, ठीक है। स्टेबिन्स, स्टेबिन्स ने एक लिखा था प्रोसेस ऑफ ऑर्गेनिक evolution, बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है। Who wrote the book process of organic evolution? तो ये स्टेबिन्स रहेगा बेटा इसका आंसर, ठीक है। ये याद रखने वाली चीज है आपको, ठीक है। इसके बाद आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ यूनिट ऑफ evolution क्या होता है बेटा। यूनिट ऑफ evolution होता है पॉपुलेशन, है ना। एक सिंगल इंडिविजुअल में चेंजेस नहीं देख सकते अनलेस एंड अनटिल सारे के सारे लोगों में, अ, evolution नहीं हो रहा है। तो यूनिट ऑफ evolution क्या होगा? पॉपुलेशन, नॉट इंडिविजुअल, ठीक है बेटा। एंड अच्छा, ये बात मैंने लास्ट ही लेक्चर में आपको बताया था, मैंने आपको बताया था एक होता है माइक्रो evolution और एक होता है बेटा मैक्रो evolution. अब आप, मैंने आपको बोला था ना बेटा कि जो जेनेटिक लेवल पे होता है, जीन लेवल पे जो होता है, उसको मैं बोलता हूँ बेटा माइक्रो। एंड जो मॉर्फोलॉजिकल चेंज होता है, फिजिकल अपीयरेंस होता है, या फिर, अ, जियोलॉजिकल टाइम स्केल में, अ, किसी का अपीयरेंस चेंज होता है, तो उसको मैं बोलूंगा मैक्रो evolution, बड़ा evolution. वेरी क्लियर बेटा, ठीक है। जैसे अभी देखिए मैंने आपका इसका एग्जांपल पता है क्या दिया था, मैंने आपको दिया था कि एक तरह का बर्ड था जो South America and North America में रहता है, लेकिन ये जो नॉर्थ अमेरिका में रहता है वो थोड़ा सा लाइट कलर का है एंड बड़े साइज का है, जबकि जो साउथ अमेरिका में है वो थोड़ा स्मॉल साइज का है एंड इसका जो कलर है वो डार्क हो चुका है। वेरी क्लियर, ठीक है बेटा। तो ये जो कलर वाली चेंजेस आ रही है, छोटे मोटे जो चेंजेस आ रहे हैं जेनेटिकल चेंजेस की वजह से जो आ रहा है, तो ये जो होता है जीन में चेंज आना, ये मैक्रो इवोल्यू-, माइक्रो evolution है बेटा। लेकिन जिराफ की गर्दन लंबी हो जाना एंड जो बड़े-बड़े फिजिकल, अ, चेंजेस जो आते हैं बेटा, जो कि जियोलॉजिकल टाइम स्केल में पता चलते हैं, तो उसको अपन क्या बोलेंगे? मैक्रो evolution, बड़े evolution, है ना बेटा, ठीक है। तो ये ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ एग्जाम्पल के थ्रू, ठीक है बेटा। तो इतना तो अपन कर चुके थे। इसके बाद मैंने आपको बताया था बेटा कि factors which play important role in evolution, तो मैंने आपको बताया था म्यूटेशन होता है, मैंने आपको बताया था ना कि डिलीशन होता है, ये A B C D E F G होता है, तो हो सकता है कि इसका ये वाला पार्ट कट जाए और ऐसे के ऐसे अगर नेक्स्ट जनरेशन में चला गया तो उसमें म्यूटेशन होने के चांसेस होते हैं, ठीक है। और एक बात बताया था बेटा, क्रोमोसोम का ऐड होना या सब्सट्रैक्ट होना। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको बताया था कि 23 पेयर ऑफ क्रोमोसोम्स होते हैं, एक मम्मी से आया हुआ है, ये पापा से आया हुआ है, फर्स्ट पेयर ऑफ क्रोमोसोम। फिर दूसरा है, ये है सेकंड पेयर ऑफ क्रोमोसोम बेटा, ठीक है। इसके बाद थर्ड, फिर फोर्थ, फिर फाइव, ऐसे 23 क्रोमोसोम्स होते हैं। 23 में एक मम्मी की तरफ से आ जाता है एक्स और पापा की तरफ से अगर एक्स आया तो ठीक है, नहीं वाई आया तो लड़का हो जाएगा। तो इस तरह से आप ऐसे बोल सकते हो बेटा कि बहुत सारी चीजें हैं जो कंट्रीब्यूट करती है यहाँ पे। अब लेकिन अगर मैं बोलूँ कि गलती से ये हुआ कि मम्मी की तरफ से या पापा की तरफ से क्रोमोसोम नंबर 21, यहाँ पे एक क्रोमोसोम था 21, अब यहाँ से मम्मी की तरफ से दो क्रोमोसोम आ गए एंड पापा की तरफ से एक क्रोमोसोम आ गया। मम्मी की तरफ से एक्चुअली एक आना था लेकिन दो आ गए due to non division. For example मैं बोल रहा हूँ बेटा, देखिए ये होता कैसे है उसको भी समझ लीजिए। फॉर एग्जाम्पल मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पे दो क्रोमोसोम है, ठीक है, यहाँ पे दो क्रोमोसोम है, टू एन है, ठीक है, या फिर इसको आप 46 बोलिए, इसको बोल लीजिए 46। 46 क्रोमोसोम के बाद मियोसिस 1 होता है। मियोसिस 1 में क्या होता है, 23 होता है, 23 होता है, ठीक है बेटा। लेकिन गलती से ये हो गया कि यहाँ पे 23 जाने के बजाय इधर के इधर में 46 चले गए। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे 46 क्रोमोसोम चले गए एंड इस वाले में सिर्फ 0 क्रोमोसोम चला गया। तो ये जो स्पर्म है या ये जो ओवम है ये नल्ला हो गया पूरा, कुछ भी नहीं है उसके अंदर, दोनों के दोनों, क्योंकि नॉन डिवीजन हुआ है बेटा, मियोसिस 1 अच्छे से नहीं हुआ, जिसकी वजह से 46 क्रोमोसोम इधर चले गए। या इसका फर्दर होते समय भी ऐसा हो गया, ठीक है, इसमें भी 46 एक साइड में ही चले गए। वेरी क्लियर, ठीक है। तो इसकी वजह से आप ऐसे बोल सकते हो कि अब जो स्पर्म बना है इसमें ऑलरेडी 46 क्रोमोसोम्स थे, मतलब एक क्रोमोसोम एक्स्ट्रा आ चुका है, ठीक है। तो इसको पॉलीप्लॉइडी की सिचुएशन बोलते हैं, या फिर एक क्रोमोसोम एक्स्ट्रा हो जाना, ठीक है बेटा। तो आपको ये पता चलेगा, इसकी वजह से भी प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है। इसके बाद के जो थे बेटा, जो क्रोमोसोमल म्यूटेशन था, ये तो मैं बता चुका हूँ आपको। इसके बाद अपन ने देखे थे बेटा लेडरबर्ग रेप्लिका प्लेटिंग एक्सपेरिमेंट। मैंने आपको बताया था कि दो तरह के, अ, स्पीशीज थे, ठीक है, एक था ए एक था बी, वो एक साथ रहते थे, ठीक है। लेकिन जब इनके अगेंस्ट अपन ने पेनिसिलिन डाला था तो क्या हो गया था बेटा, पेनिसिलिन डालने के बाद जो बी वाले थे वो सरवाइव कर रहे थे, ए वाले सारे के सारे मर गए, क्योंकि बी में क्या प्रेजेंट था, बी में प्रेजेंट था बेटा एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन। क्या था इसमें, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन्स था उसके पास। वेरी क्लियर। तो पेनिसिलिन से भी वो नहीं मरेगा। वेरी क्लियर है ना, कुछ भी नहीं है यार, दम चैप्टर बहुत इजी है, ठीक है। आज मैं आपको, अ, ट्रूमैन्स बुक है ना, ट्रूमैन बुक के mcq भेज दूंगा। I hope आप सभी ने mcq सॉल्व कर लिए, क्योंकि लास्ट में आज मैं mcq लेने वाला हूँ, तो be ready with all the MCQ, ठीक है। सभी लोगों ने किया क्या, कितने लोगों ने किया है ट्राई? क्योंकि मेरे को तो तीन ही लोगों के क्वेश्चन पूछ रहे हैं। एक तरुल मेरे को पूछता है, दूसरा फिर स्नेहा पूछती है, एंड इसके बाद फिर भक्ति पूछ लेती है। इसके अलावा कोई मेरे को क्वेश्चन नहीं पूछ रहा है आप सभी में से, ठीक है। यही लोग पढ़ रहे हैं क्या, बाकी सब टाइम पास कर रहे हैं क्या रे बच्चा लोग, टाइम पास कर रहे हैं, क्वारंटाइन एंजॉय कर रहे हैं क्या तुम लोग?
चलो तो ये अपन देख चुके हैं बेटा, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन भी है। कोई ऐसी चीज है क्या इसमें से जो आपको स-, नहीं समझी है तो बताइए। देखिए मैंने आपको बताया था बेटा स्टेबलाइजिंग पॉपुलेशन है ना, stabilising when maximum people take the mean value. यहाँ पे बोला है 2 किलो का बच्चा, ये है 5 किलो का बच्चा, लेकिन सर्वाइव कर रहा है 3 किलो का बच्चा। When maximum people take the mean value it is called stabilising population या सेंट्रीपिटल पॉपुलेशन। देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल भी दिया है बेटा, ठीक है। चलिए इसके बाद डायरेक्शनल भी बता दिया था बेटा, जिसको अपन प्रोग्रेसिव बोलते हैं। देखिए डायरेक्शन या प्रोग्रेसिव, एंड इसके बाद सेंट्रीफ्यूगल या फिर आप इसको डिसरप्टिव बोल सकते हो, है ना। एक्सट्रीम पोजीशन वाली चीजें काम में आएगी, ये जो मिडल वाली थी वो मिनिमाइज हो जाएगी, है ना बेटा। तो इसका एग्जाम्पल भी मैंने आपको दिया था सनफ्लावर में, ठीक है। चलिए इसके बाद इंडस्ट्रियल मेलानिज्म, ठीक है, ये नहीं हुआ था शायद अपना, इंडस्ट्रियल मेलानिज्म नहीं हुआ था, ठीक है, तो इसको पढ़ लेते हैं बेटा, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन टू निशिकाई, Nishika, who did this experiment in 1850 for the first time? Industrial melanism को 1850 में किसने किया था? Anyone who knows the answer? ये एक्सपेरिमेंट दो बार रिपीट हुआ है बेटा, या दो बार किया गया था। पहली बार ये किया गया था 1850 में एंड दूसरी बार इसको किया गया था 1920 में रिपीट, ठीक है। तो 1850 में इसको करने वाले जो साइंटिस्ट थे, इसको जो करने वाले साइंटिस्ट थे, इसको जो करने वाले साइंटिस्ट थे फिशर एंड फोर्ड। एंड दूसरी बार 1920 में इसको किया था बेटा कैटलवेल ने। देखो ये कंसेप्ट बहुत अच्छे से रखो, मैं गारंटी देता हूँ बेटा 16 मार्क्स इस चैप्टर से कम आ रहे हैं। 90% ऑफ द लोग इस चैप्टर को छोड़ देते हैं, गारंटी है मेरी। मैंने देखा है एमआर वालों के हाल, मैंने बहुत लास्ट ईयर से भी पढ़ा रहा हूँ, मैं बहुत जितने भी सालों से पढ़ा रहा हूँ evolution में सबके कंसेप्ट हिले हुए रहते हैं। इस चैप्टर को कोई सीरियस नहीं लग, नहीं लेता है। हार्डी विनबर्ग इक्विलिब्रियम से mcq आता है, नेचुरल सिलेक्शन में से mcq आता है, evolution ऑफ मैन में से mcq आता है, उसके ब्रेन के ऊपर आ जाता है बेटा। कुछ ऐसे टॉपिक्स है ओरिजिन ऑफ लाइफ की थ्योरीज के ऊपर से क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। तो इन सारी चीजों को ना हल्के में मत लो। Mainly homologous and analogous organs के ऊपर तो आता ही आता है, ठीक है बेटा। तो इन सारी चीजों को बहुत अच्छे से अपने को कंसिडर करना है प्लीज, ठीक है। एंड आपको कोई डिफिकल्टी ऐसा मुझे नहीं लगता कि यार इस चैप्टर में, अ, जितने भी अभी बच्चे क्वेश्चन पूछे, जैसे स्नेहा पूछ रही है, तरुल पूछ रही है, मैं उनको पूरे आंसर दे पा रहा हूँ, ठीक है। तो अपने आप से बेटा सॉल्व करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। और मैं आपको अभी आज देने वाला हूँ एक ट्रूमैन्स की बुक के पूरे mcq evolution के ऊपर। इसके बाद जितने भी चैप्टर है बहुत ज़्यादा ईजी है। ह्यूमन हेल्थ एंड disease हो चुका है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बहुत ज़्यादा ईजी है, एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा उसमें से, ठीक है। जो अपना दूसरा चैप्टर है बेटा ह्यूमन, अ, सॉरी रिप्रोडक्टिव हेल्थ, वो भी बहुत ईजी है, ठीक है। एक दिन का चैप्टर है, बचा फिर बायोटेक्नोलॉजी ओनली, ठीक है। तो बहुत ईजी ईजी चीज़ है, बस इस चैप्टर को बहुत अच्छे से कर लीजिए, क्योंकि ये चैप्टर गया ना तो आपको एक लीड मिल जाती है। मैं गारंटी देता हूँ अगर ये चैप्टर आपने अच्छे से कर लिया ना, you will be above all by 16 marks, 16 marks से आप ज्यादा रहेंगे सभी बच्चों से, ठीक है। चलिए तो इसको पढ़िए बेटा, बेटा निशा का पढ़ो इसको, अपन ने किया नहीं थे शायद ये लास्ट टाइम, हाँ? बर्मिंघम, बर्मिंघम, हम्म, हम्म, ओके ठीक है। अब एक क्वेश्चन मैं आपको पूछता हूँ बेटा कि ये जो, अ, ब्लैक मॉथ बना है ये कैसे बना है? क्या व्हाइट मॉथ के ऊपर ही, अ, शूट या फिर, अ, कोल टार जमा हो गया इसकी वजह से वो ब्लैक में कन्वर्ट हुआ है, या फिर कोई और रीजन था या म्यूटेशन हुआ था? तो आपको एक बात बता दूँ बेटा कि ये जो ब्लैक मॉथ पैदा हुआ है that is due to mutation. ऐसा नहीं है कि, अ, इंडस्ट्रियल मेलानिज्म की वजह से उसके ऊपर काला कलर का चढ़ गया है कुछ तो भी कलर एंड इसकी वजह से वो काला हो गया, नहीं ऐसा नहीं हुआ, इसके अंदर म्यूटेशन हुआ था सबसे पहले, ठीक है बेटा। तो अच्छा ठीक है, तो इतना याद रखेंगे बेटा। आपको पता है पहली बार इस, यहाँ पे लिखा नहीं है किन साइंटिस्ट ने इसको किया था, पहली बार इसको परफॉर्म किया था फिशर एंड फोर्ड नाम के साइंटिस्ट ने 1850 में इसको परफॉर्म किया था बेटा, ठीक है। एंड दूसरी बार इसको परफॉर्म किया था 1920 में कैटलवेल ने, ठीक है। चलिए तो एक क्वेश्चन आपको पूछता हूँ, स्नेहा सीदाम आई है क्या वहाँ पे? स्नेहा सीदाम देयर आली है क्या रे? I guess not. ठीक है, Purva, what is the scientific name of grey moth and black moth? Hmm, and black moth पता नहीं, बिस्टन कार्बुलेरिया, ठीक है। तो ग्रे मॉथ का नाम है बेटा बिस्टन बिटुलारिया एंड ब्लैक मॉथ का है बिस्टन कार्बुलारिया, ठीक है। देख पा रहे हैं जैसे कि आप अपन यहाँ पे देखिए, ग्रे मॉथ का साइंटिफिक नेम है, याद रखना है अपने को, ये पढ़ चुके हैं अपन बहुत अच्छे से, ये पढ़ा चुका हूँ मैं, ये रिवीजन क्लास है बेटा आपकी। ग्रे मॉथ का नाम है बिस्टन बिटुलेरिया, ब्लैक मॉथ का है बिस्टन कार्बोनारिया, ठीक है। ये शीट भी आपको मैं प्रोवाइड कर चुका हूँ ऑलरेडी, फिर भी नहीं आ रहा है तो फिर चलो। अच्छा, तो दूसरी बार 1920 में इसको किसने किया था बेटा? कैटलवेल, मैंने बोला आपको, ठीक है, बर्नार्ड कैटलवेल ने इसको किया था 1920 में रिपीट। पहले फिशर एंड फॉर्ड को क्या मिला था बेटा? फिशर एंड फॉर्ड को ये मिला कि जो एरिया थे 1950 के पहले, इंडस्ट्रियलाइजेशन के पहले जो थे, तो वाइट मॉथ की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा बढ़ रही थी। लेकिन जब आफ्टर इंडस्ट्रियलाइजेशन जब कैटलवेल ने इसको परफॉर्म किया था, तब इसको पता चला कि जो ब्लैक मॉथ है वो कहीं ना कहीं सर्वाइवल एडवांटेज ले रहे हैं, ब्लैक बार्क में छुपे जा रहे थे एंड वाइट मॉथ कम थे। लेकिन एक और बात थी बेटा, जब वो गाँव की तरफ गया, जब वो गाँव वाले एरिया में गया जहाँ पे इंडस्ट्रियल मेलानिज्म नहीं पहुँचा था, शूट नहीं था, काले नहीं होते, लाइकन अभी भी ग्रो कर रहे थे, वहाँ पे उसने ये पाया कि व्हाइट मॉथ अभी भी ज्यादा है उधर एंड ब्लैक मॉथ कम है उधर। वेरी क्लियर, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आप ऐसा बोल सकते हो कि नेचर ने किसको सिलेक्ट किया है? नेचर ने सिलेक्ट किया है ब्लैक मॉथ को, क्योंकि वो छुप जा रहे थे बेटा, है ना, ठीक है। चलिए तो इसको भी रीड आउट कर लेते हैं बेटा, बर्नर, बर्नार्ड कैटलवेल को पढ़िए इसको बेटा। बर्मिंघम, बर्मिंघम बोल, नहीं नहीं जो भी है नहीं बोल, बर्मिंघम। हाँ, हम्म, हम्म। यहाँ पढ़ो। हम्म। ठीक है बेटा, तो इतना अपने को पता है उसने क्या किया, दो अलग-अलग set of, uh, black moth and white moth, uh, polluted and non polluted area में भी छोड़ दिया, ठीक है। लेकिन उसने पाया कि जो पोल्यूटेड एरिया में है वहाँ पे ब्लैक मॉथ सर्वाइव कर गया एंड जहाँ पे नॉन पोल्यूटेड एरिया है वहाँ पे व्हाइट मॉथ सर्वाइव कर गया, है ना, ठीक है ना, सही बात है, ओके। चलिए बेटा, तो इसके दो जो साइंटिफिक नेम है वो भी आप जरूर याद रखेंगे, ओके, ठीक है बेटा। अब एक चीज है जो शायद मैंने नहीं पढ़ाया है लेकिन आपके शीट में ये एक्स्ट्रा दिया हुआ है, मेरे, मेरे से ये बात छूट गई थी बेटा, लेकिन मैं आपको ये पढ़ा देता हूँ, ठीक है, कि कैसे नेचुरल सिलेक्शन होता है एंड कैसे एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस आ जाता है, ठीक है। चलिए, तो मैं आपको एक बात बता देता हूँ, अ, resistance of mosquito to pesticide, ठीक है। तो देखिए, अब पेस्टिसाइड सबसे पहले एक 1939 में, आपको एक छोटी सी कहानी बता देता हूँ बेटा, 1939 के टाइम पे जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर चल रहा था ना, तो इंसेक्ट की वजह से बहुत सारे जो, अ, सोल्जर्स थे, जवान थे, उनको बहुत ज्यादा बीमारी होती थी एंड मर जाते थे। तो इस टाइम पे 1939 के टाइम पे एक, अ, पेस्टिसाइड प्रोड्यूस किया गया था, ठीक है, जो कि, अ, बहुत सारे इंसेक्ट को मार डालता था एंड उसका नाम था डीडीटी। डीडीटी पेस्टिसाइड बनाया गया था। जो भी इसका फुल फॉर्म बताएगा उसको 2 रुपए दूँगा। बताओ, what is the full form of DDT? क्या क्या फिर से बोल। ठीक है, very good, what she is saying, 2 रुपए पक्के तेरे, ठीक है। देखिए बेटा, इसका साइंटिफिक नेम है या इसका जो केमिकल नेम है वो है डाई, सभी को पता है ना शायद ये तो, ठीक है, आया होगा ना आपको, dichloro diphenyl trichloro ethane. DDT का फुल फॉर्म है ये बेटा, ठीक है। एंड डीडीटी को बनाया गया था इंसेक्ट को दूर रखने के लिए, लेकिन बाद में ये पता है क्या, मलेरिया एंड फाइलेरिया मतलब मॉस्किटो को भी ये दूर भगाता था। ऐसा पाया गया था कि डीडीटी के छिड़काव करने के फॉर, फॉर एग्जांपल कोई तो भी सोल्जर है जो टेंट में रह रहा है इस वक्त, ठीक है, तो उसके टेंट के आजू-बाजू में डीडीटी का छिड़काव कर देते थे। ये पाया गया तो इंसेक्ट तो आते ही नहीं थे, मच्छर भी नहीं आते थे। तो कहीं ना कहीं डीडीटी की वजह से मॉस्किटो रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था वो, ठीक है, तो मॉस्किटो को भी वो दूर भगा रहा था। इनिशियल कुछ दिनों तक, कुछ सालों तक ऐसा चला, लेकिन धीरे-धीरे मॉस्किटोज ने रेजिस्टेंस डेवलप किया एंड अब डीडीटी डालने के बाद भी मॉस्किटोज उसी वाले एरिया में आके रह रहे थे। क्यों? क्योंकि डीडीटी का रेजिस्टेंस उन्होंने डेवलप किया था। कहीं ना कहीं उनके अंदर एक म्यूटेशन आ गया था कि वो अब डीडीटी से नहीं मरेंगे करके। वेरी क्लियर, समझ में आया बेटा? ठीक है, तो इसी चीज को अपन पढ़ लेते हैं। Nishika please read this for me, एक छोटी सी स्टोरी थी इसमें, चलिए बढ़िए। ठीक है बेटा, तो उस टाइम पे आप ऐसे बोल सकते हो कि डीडीटी बहुत ज्यादा मॉस्किटो को किल कर देता, लेकिन अब मॉस्किटो ऐसे हो चुके हैं कि उन्होंने म्यूटेशन कर लिया है खुद के अंदर एंड अब वो रेजिस्टेंट वैरायटी के हो चुके हैं। वेरी क्लियर, तो डीडीटी से वो मरने वाले नहीं है। वेरी क्लियर, ठीक है बेटा। चलिए अब एक और दूसरा एग्जाम्पल है इसी का जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, सिकल सेल एनीमिया। ठीक है, आपको पता है बेटा कि जो नॉर्मल होता है उसमें हीमोग्लोबिन होता है एच बी ए, दूसरा होता है एच बी ए, मम्मी की तरफ से आया एच बी ए, पापा की तरफ से भी आया एच बी ए, ये हो गया नॉर्मल। ये जो हो गया एच बी ए, ये हो गया एच बी एस, ठीक है, एच बी एस। तो ये होता है कैरियर सिकल सेल होता है बेटा, हेट्रोजाइगस फॉर्म होता है। ये क्या होता है, कैरियर होता है। इनमें भी थोड़े बहुत सिम्पटम आने के चांसेस होता है। एंड ये जो होते हैं H B S and H B S, ये तो सिकल सेल फॉर श्योर हो जाते हैं, इनके बचने के चांसेस बहुत कम रहते हैं। अब ये बात बोली गई है, देखिए एक छोटा सा एक एग्जाम्पल है बेटा, कभी भी इसको याद रखेंगे। जैसे मैंने आपको हर बार पढ़ाते समय ये जरूर बोला होगा कि भगवान जब कुछ चीजें ले लेता है ना, उसके बदले में आपको कुछ एक स्पेशल गिफ्ट दे देता है। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि कोई व्यक्ति अंधा है ना, तो उसका सिक्स्थ सेंस या फिर उसकी सुनने की जो पावर है ना, बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। इतना मतलब छोटी सी भी आवाज भी कोई करे ना, पिन ड्रॉप, अ, पिन भी ड्रॉप हो जाए कहीं पे कोई रूम में, या चलने की भी आवाज हो रही है, वो बता सकता है कि क्या हो रहा है करके, ठीक है। तो ऐसा होता है कि अगर if a person is suffering from sickle cell, H B A H B S carrier है वो, तो उसको न-, जो नि-, अ, जो मलेरिया है वो नहीं होता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं, क्योंकि आपको पता है बेटा जो आरबीसी का शेप है वो भी सिकल साइज हो जाता है, है ना। तो इसकी वजह से आप ऐसे बोल सकते हो कि उसको मलेरिया होने के चांसेस 0% हो जाते हैं, क्योंकि उसको एक बीमारी दे दी, उसको एक बीमारी से रेजिस्टेंस का पावर दे दिया, है ना। कुछ एक चीज छीन ली भगवान ने तो बदले में एक चीज उसको दे दी, है ना। इसको अपन ऐसे याद रखेंगे, ठीक है। तो इसको भी अपन पढ़ लेते हैं बेटा, पढ़िए इसको, ये मैंने शायद नहीं पढ़ा है, इसको स्किप किया, इसको ध्यान से पढ़िए बेटा अभी, ठीक है। सिकल सेल एनीमिया, हम्म, ठीक है, समझ गया। ओके बेटा, तो अपने को पता है बेटा कि जो हेट्रोजाइगस है दे रेजिस्टेंस, मतलब हेट्रोजाइगस मतलब H B A H B S, ये वाले हेट्रोजाइगस है, ठीक है। H B A H B A ये दोनों रहेगा तो वो नॉर्मल है, H B A H B S है तो वो हेट्रोजाइगस है, and H B S H B S है तो वो रेसेसिव फॉर्म है। इसको बीमारी 110% है, इनके बचने के चांसेस बहुत कम रहता है बेटा, है ना। चलिए, तो ये बात अपने को पता चल गई है, ठीक है। अब इसके बाद आता है बेटा सेक्सुअल सिलेक्शन, ठीक है, इसको भी पढ़ लेते हैं, पढ़ो इसको बेटा। यस।
ठीक है बेटा, तो मैंने आपको बताया था कि ये गोल्डन स्पैरो है। एक क्या है, गोल्डन स्पैरो है। मैंने आपको ये बताया था। एक्चुअली ये पता है क्या, ये सिम्पैट्रिक स्पेशिएशन को बहुत ज्यादा, अ, कोरिलेट कर पा रहा है, ठीक है, क्योंकि सेक्सुअल सिलेक्शन की व-, वजह से, जैसे मैं बोल रहा हूँ कि एक है गोल्डन स्पैरो, ये जो गोल्डन स्पैरो है इसी के तीन अलग-अलग वैरायटी होती है। एक होती है येलो स्पैरो, एक होती है ब्राउन स्पैरो एंड एक होती है गोल्डन स्पैरो। इसके तीन वेरिएंट्स हैं। स्पीशीज एक ही है, कलर अलग-अलग है एंड थोड़े बहुत हैबिट्स अलग-अलग है, ठीक है। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि ये जो गोल्डन स्पैरो है ये इसी की जैसे दिखती है, लेकिन ये जो ब्राउन स्प-, स्पैरो है थोड़ी सी बदसूरत दिखती है, थोड़ी ब्लैक कलर की है या ब्राउन कलर की है, इसके फूड हैबिट्स भी थोड़े गड़बड़ है। येलो स्पैरो जो है इसके भी फूड हैबिट्स थोड़े अलग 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 है या फिर दिखने में थोड़ी अपने जैसी नहीं दिखती है। अब ये किसको चूज करेगी? ऑफकोर्स सी बात है, she will try to choose this golden sparrow male only. तो ये जो सेक्सुअल सिलेक्शन है ये डिपेंड करता है कि फीमेल किस तरह का, अ, ऑर्गेनिज्म चाहती है अपना एज अ पार्टनर, उसी के साथ वो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करना चाहती है। तो ये कैरेक्टर्स भी सेक्सुअल सिलेक्शन में आते हैं बेटा, है ना। तो अलग-अलग ऑर्गेनिज्म में एक ही स्पीशीज के तीन अलग-अलग ऑर्गेनिज्म हो सकते हैं बेटा, डिपेंडिंग ऑन देयर कलर, ठीक है। तो उसकी वो फिर सब स्पीशीज हो जा सकती है एंड सब स्पीशीज के साथ आप ऐसे बोल सकते हो कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किया जा सकता है, है ना, ठीक है। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि सब स्पीशीज का कंसेप्ट पता है क्या है? अ, जैसे मैं बोल रहा हूँ कि we all are homo sapiens. Homo sapiens एक अफ्रीकन भी है, एक अमेरिकन भी है, एक इंडियन भी है, एक चाइनीज भी है। नहीं, चाइना नहीं, चाइना नहीं, चाइना को हटा दो भाई, पहले ही बहुत आतंक मचा के रखा है इन लोगों ने, ठीक है बेटा। तो आपको पता है कि ये जो है ये भले ही अमेरिकन है और ये भले ही इंडियन है और ये भले ही यूरोपियन है, ठीक है। तो यूरोपियन वाला भले ही अमेरिका वाले के साथ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर सक-, कर सकता है, ठीक है। इंडियंस भी इधर जा सकते हैं क्योंकि ये होमो सेपियंस की ही प्रजाति है। हाँ, इनकी सब स्पीशीज अलग है क्योंकि इनमें अ, आप ऐसे बोल सकते हो कि, अ, वैरायटी थोड़ी आ गई है डिपेंडिंग ऑन द कलर, ठीक है बेटा। चलिए तो इसी के बेसिस पे यहाँ पे बोला गया है कि सेक्सुअल सिलेक्शन हो सकता है depending upon their brilliant colour, ornaments, ठीक है। तो ये चीजें फीमेल को हेल्प करती है to while choosing a partner, है ना बेटा, ठीक है। अब आता है बेटा आर्टिफिशियल सिलेक्शन। आर्टिफिशियल सिलेक्शन का मतलब है अपन लोग अपनी मर्जी से करेंगे, इसमें ह्यूमन का इंटरफेरेंस है। अगर मैं बोल रहा हूं कि ये एक बहुत बड़ी पहाड़ी है, इस पहाड़ी पे ये ऐसे बहुत सारे ऐसे घुमावदार रास्ते हैं, इन घुमावदार रास्तों पे बड़ी-बड़ी सी ट्रक्स नहीं चल सकती है जो, अ, सामान को लादा जा सके, क्योंकि ये पलट गई बस या ट्रक तो सीधा खाई में 10 करोड़ का नुकसान हो जाएगा। अब मुझे क्या करना है, मुझे एक ऐसा एनिमल ढूंढना है जो इन घुमावदार रास्तों पे बहुत अच्छे से मेरा सामान ये टॉप वाले मेरे घर पे ले जाके रख दे, है ना। तो अब मैं क्या करूंगा, मेरे को चाहिए घोड़ा या फिर गधा। लेकिन आपको पता है बेटा, बेटा कि ये जो हॉर्स होता है ये बड़ा चंचल होता है, इसके पीठ पे अगर आपने बहुत ज्यादा, अ, ये रख दिया, ठीक है, ये घोड़ा है, ठीक है, ये घोड़ा है, इसके ऊपर अगर आपने बहुत ज्यादा वजन लाद दिया ना तो ये उतना मतलब बहुत चंचल होता है, वो वजन उठाता ही नहीं है, इतना तेज भागेगा वो कि इस वजन को ही गिरा देगा। दूसरा होता है गधा, गधा बहुत छोटे साइज का होता है बेटा, ये इतना वजन उठा नहीं सकता है, ठीक है, तो इसकी वजह से ये दोनों भी, अ, बहुत ज्यादा मतलब अपने काम के नहीं है। तो अपन ने क्या किए, अपने को चाहिए म्यूल, अपने को क्या चाहिए अपना काम निकालने के लिए म्यूल, क्योंकि जो म्यूल होता है it is a hybrid of horse, female horse and male donkey. Female horse, female horse होता है बेटा एक, एंड मेल डोंकी, ठीक है, सॉरी ये होगी फीमेल हॉर्स और मेल डोंकी, मेल डोंकी, इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन होता है इसको बोलते हैं म्यूल। एंड इसकी जो म्यूल है बेटा, ये म्यूल की आपकी चार पांच बातें बता दूं म्यूल के बारे में। म्यूल का लाइफ टाइम ज्यादा होता है, म्यूल इज सेक्सुअली स्टराइल। तीसरी बात, म्यूल बहुत ज्यादा वजन ढो सकता है, म्यूल अपना ज्यादा दिमाग नहीं लगाता है, अपने जितना बोला गया उतना काम करता है। तो ऐसे घुमावदार रास्तों के लिए मेरे को तो ये हाइब्रिड की जरूरत है, तो मैं आर्टिफिशियल सिलेक्शन करूंगा। मैं बोलूंगा भाई तू आजा घोड़े, तू आजा गधे, दोनों का मिक्स कर दूंगा एंड म्यूल को पैदा करूंगा अपनी सहूलत के लिए। वेरी क्लियर। तो this is called artificial selection. ऐसा बहुत सारी जगहों पे किया जा सकता है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं दूसरा एग्जांपल दूं बेटा कि एक मेल है, एक फीमेल है, गाय है, तो मेल में डिजीज रेजिस्टेंस पावर बहुत अच्छा है एंड फीमेल की जो मिल्क प्रोडक्शन पावर है बहुत है। तो इसमें आ गया डिजीज रेजिस्टेंस, इसमें है मिल्क प्रोडक्शन।
ठीक है, disease resistant and milk power दोनों भी एक नई गाय में आ गई। अब ये जो हाइब्रिड गाय बनेगी जिसको मैंने बनाया है, वेरी क्लियर, तो आप ऐसे बोल सकते हो बेटा कि ये बहुत ज्यादा इसमें disease रेजिस्टेंस भी रहेगा एंड इसका मिल्क प्रोडक्शन का पावर भी बहुत अच्छा रहेगा। तो ये जो अपन काम कर रहे हैं ये ह्यूमन है, ये आर्टिफिशियल है, है ना, ये नेचर ने नहीं किया है, ये अपन लोगों ने किया है। वेरी क्लियर। तो चलिए आपको I hope ये समझ गया होगा, अ, इसको अपन पढ़ भी लेते हैं। चलो पढ़िए बेटा इसको। ठीक है, एक सेकंड के। ठीक है बेटा, देखिए इसका जो मतलब है एंथ्रोपोजेनिक एक्शन मतलब ह्यूमन के द्वारा की गए कारस्तानियां। ठीक है, एंथ्रोपोजेनिक एक्शन मतलब ह्यूमंस ने किया हुआ है। ठीक है, जैसे मैं बोलूँ कि आर्टिफिशियल सिलेक्शन है, ये किसने किया है? ह्यूमन ने किया है, अपने बेनिफिट के लिए किया है। वेरी क्लियर। ठीक है, अगर आप बोलेंगे ऐसा स्पीशीज बना पाना, म्यूल जैसा स्पीशीज बना पाना, ये लाखों करोड़ों साल लग जाते थे, ठीक है। दो अलग स्पीशीज को लेके, देखिए दो अलग स्पीशीज का क्रॉसिंग करना और उसमें से बच्चा पैदा करना ये बहुत डिफिकल्ट है। हाँ, अगर वो एक ही फैमिली के होंगे या फिर एक ही ऑर्डर के होंगे तो ये थोड़ा बहुत पॉसिबल है बेटा। फैमिली एंड ऑर्डर क्लास वगैरह उनकी सेम रहे ना तो पॉसिबल है, लेकिन इतने ज्यादा लेवल तक नहीं, ठीक है। एक जीनस तो भी होना चाहिए उनका। जैसे मैं बोल रहा हूँ कि हॉर्स एंड जो जो डोंकी है बेटा, हॉर्स एंड डोंकी, इनका जीनस सेम है, स्पीशीज अलग अलग है, ठीक है। तो एटलीस्ट इनका जीनस सेम होना चाहिए, ठीक है। लेकिन उसमें भी एक प्रॉब्लम होती है बेटा कि एक बात याद रखेंगे, आप अगेंस्ट नेचर जा रहे हो, ह्यूमंस क्या कर रहे हैं, अगेंस्ट नेचर नेचर जा रहा है, तो कहीं ना कहीं इसका खामियाजा उसको भुगतना पड़ता है कि आपको पता है कि ये जो हॉर्स है एंड ये जो डोंकी है, इससे बना क्या बना, म्यूल बना, लेकिन ये सेक्सुअली स्टराइल नहीं होता। इसमें बहुत सारे प्रॉब्लम आते हैं। सबसे पहले अगर दो अलग अलग स्पीशीज है and they are trying to जाता है, जैसे मैं बोल रहा हूँ mosquito, mosquito are becoming DDT resistant nowadays. आज की डेट में अगर आपका जो गुड नाइट कॉल है ना, उसी के आसपास में भिनभिनाते रहते हैं। क्यों? क्योंकि उनमें रेजिस्टेंस डेवलप हो चुका है धीरे धीरे। अब आप ऐसे बोल सकते हो कि ह्यूमन एंथ्रोपोजेनिक एक्शन की वजह से भी इनमें रेजिस्टेंस डेवलप हो चुका है, क्योंकि अपन ने एंटीबायोटिक बनाए। अब एंटीबायोटिक इतना खा चुके हैं वो लोग, इतना खा चुके हैं कि उनके खिलाफ भी रेजिस्टेंस डेवलप हो चुका है। वेरी क्लियर बेटा। तो ये सारी चीजें हैं, इसको एंथ्रोपोजेनिक एक्शन है। एंथ्रोपोजेनिक एक्शन मतलब मैन मेड चीजों की वजह से जो प्रॉब्लम आती है, ठीक है बेटा, ठीक है। ये लाइन मैं पढ़ लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे बोला गया this is also tell us that evolution is not a direct process, it is determined by stochastic process. Stochastic मतलब होता है बेटा ये चांस इवेंट है, हो सकता है कि किसी ऑर्गेनिज्म में रेजिस्टेंस पैदा हो जाए, हो सकता है किसी में ना हो, है ना। तो ये चांस इवेंट की बात होती है बेटा, ठीक है। चलिए तो इसके आगे का पढ़िए बेटा, सम एग्जांपल्स, ठीक है बेटा। तो बहुत सारे एग्जाम्पल है, पोल्टर, जैकोबिन एंड ये सारे जितने भी animals बनाए गए हैं ये एंथ्रोपोजेनिक एक्शन से हाइब्रिड अपन ने आर्टिफिशियली बनाए हैं। इवन एक कैबेज होती है जो कि कॉलीफ्लावर एंड वाइल्ड कैबेज से बनाई गई है, ठीक है। इवन आपने सुना होगा क्लोन्स भी बना चुके अपन एंड बहुत अलग-अलग टाइप की शिप्स भी बना चुके हैं। एक शिप थी जो कि बीकानेरी ईव से बनाई गई थी एंड मतलब वो उसका एक मेल जो था एक फीमेल था, तो वो जो मेल था बहुत डिजीज रेजिस्टेंस भी था एंड जो फीमेल थी उसका जो मिल्क प्रोडक्शन की पावर थी एंड वुल, वुल होता है ना इनके ऊपर जो उनके बॉडी पे रहता है वो बहुत ज्यादा निकल रहा था। तो इस तरह से भी अपन ने बहुत सारे शीप, भेड़, गाय इस तरह की हाइब्रिड बनाए हैं, ठीक है। जर्सी गाय आपने सुना होगा, उसको भी अपन ने बन, उसके भी बहुत सारे हाइब्रिड अपन बना चुके हैं, ठीक है बेटा। अब देखिए ये कितना इजी आ चुका है, जीन फ्लो जीन माइग्रेशन, है ना। जब मैंने आपको बताया था कि ये थे 900, क्या थे, गोरे लोग थे, कैपिटल टी कैपिटल टी, और 100 थे काले लोग, स्मॉल टी स्मॉल टी। अब ये जो लोग थे इनको बहुत परेशान करते थे, तो क्या हुआ, एक बार जीन माइग्रेशन हुआ, 25 काले लोग निकल गए, फिर परेशान करने लगे, 25 काले लोग निकल गए, फिर जीन माइग्रेशन हुआ, 25 काले लोग निकल गए। ऐसे करते करते ये जो बार बार जीन माइग्रेशन हुआ तो उसको मैं क्या बोलूंगा, जीन फ्लो। जब बार बार जीन माइग्रेशन होता है तो उसको क्या बोलते हो बेटा, जीन फ्लो। अब ओरिजिनल पॉपुलेशन रही क्या सेम जीनोटाइप की, क्योंकि ओरिजिनल पॉपुलेशन अगर आपको याद है तो ओरिजिनल पॉपुलेशन में क्या था, capital T capital T small T small T, ये था ओरिजिनल पॉपुलेशन। लेकिन इसमें से अब स्मॉल टी स्मॉल टी हट चुका है। Very clear. अब क्या बचा है, सिर्फ और सिर्फ capital T capital T. Very clear बेटा। तो इसी को अपन बोलते हैं gene migration and gene flow. ये नहीं होना चाहिए, अगर ये हुआ तो क्या होता है बेटा, हार्डी विनबर्ग का इक्विलिब्रियम भी डिस्टर्ब हो जाता है, ठीक है। तो इसको भी पढ़ लीजिए बेटा, बस खत्म हो चुका है चैप्टर, एक पेज बचा है सिर्फ। हम्म। ठीक है बेटा, तो इसकी वजह से अगर वो रिमूव हो गए ओरिजिनल पॉपुलेशन में से तो उनकी एलीलिक फ्रीक्वेंसी चेंज हो जाएगी, यही बात बोली है उसने, है ना, ठीक है। तो यहाँ से वो निकल गए हैं ओरिजिनल पॉपुलेशन में से, ठीक है। चलिए अब आते हैं बेटा जेनेटिक ड्रिफ्ट, इसी को बोलते हैं bottleneck effect. Very clear. Genetic drift इसको बोलेंगे, या फिर आप इसको बोलेंगे बेटा Sewall Wright effect. Sewall Wright effect क्या बोला था मैंने इसमें, मैंने बोला था कि दो तरह के पॉपुलेशन थी, दो तरह की पॉपुलेशन थी, एक थी ए एक थी बी। लेकिन ये जो बी वाले थे इनके ऊपर बाढ़ आ गई, अर्थक्वेक आ गया, एंड इनकी जो एक कोई तो भी पर्टिकुलर डिजीज थी वो डिजीज के कारण ये बी की पॉपुलेशन पूरी खत्म हो गई। अब बचा कुचा खाना एंड सर्वाइवल एडवांटेज किसको मिल गया बेटा? ए को मिल गया। तो इसको बोलते हैं अपन genetic drift. Due to any natural calamity, earthquake, disease या किसी की वजह से एक पर्टिकुलर पॉपुलेशन का विनाश हो जाता है, उसको अपन क्या बोलते हैं बेटा? सिवाल राइट इफेक्ट, ठीक है। अब इसका अगर मैं इसको आप थोड़ा बहुत, चलिए इसको देखते हैं बेटा, इसको भी पढ़ते हैं साइमल्टेनियसली, ठीक है। तो पढ़िए इसको बेटा, जेनेटिक ड्रिफ्ट। बस। हम्म, हम्म, बोलते जाओ। हम्म, हम्म। ठीक है बेटा, देखिए आपको पता है मैंने आपको एक बात बोला था बेटा कि यहाँ पे जैसे मैं बोल रहा हूँ कि ये एमपी वाला एरिया है, मध्य प्रदेश का एरिया है, यहाँ पे बहुत अलग-अलग वैरायटी के जाति प्रजाति के लोग रहते थे, ठीक है बेटा, ठीक है। अब इसमें पूरा मिक्सअप था सारे लोगों का, लेकिन इसमें से कुछ तो इंडिविजुअल थे कि उन्होंने बोला कि नहीं हमको यहाँ पे नहीं रहना है, यहाँ से 15 लोग आए एंड 15 लोग न्यू आइलैंड पे जाके उन्होंने वहाँ पे एक अपनी फू-, पूरी, अ, रेस को इनिशिएट किया। अब ये यहाँ पे का इनका जो जीनोटाइप बन गया है ये कुछ अलग ही बन गया है, ये ओरिजिनल पॉपुलेशन से बिल्कुल मैच नहीं करता है। फॉर एग्जाम्पल मैं बोल रहा हूँ कि ओरिजिनल पॉपुलेशन में capital T capital T and small T small T रहा होगा, लेकिन अब यहाँ पे जो बना है वो हेट्रोजाइगस टाइप बन गया होगा, कैपिटल टी स्मॉल टी, मतलब ओरिजिनल पॉपुलेशन से हटके है ये। कहीं ना कहीं इन्होंने फाउंडिंग मेंबर्स की तरह काम किया था, याद है मैंने आपको बताया था बेटा, फाउंडिंग मेंबर्स की तरह काम किया था एंड आगे की जो इनकी रेस आएगी उनका जीनोटाइप ये रहेगा। वेरी क्लियर। तो इसी का एग्जाम्पल उन्होंने दिया हुआ है वहां पे, ठीक है। चलिए आगे बोलिए।
ओके, ठीक है बेटा। देखिए तो अच्छा मैं आपको एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ इस वक्त, आप सभी लोग मुझे एक बात बताइए, क्या फाउंडर इफेक्ट भी a kind of genetic drift है? क्या फाउंडर इफेक्ट भी a kind of genetic drift है? बोलिए। हो सकता है ना, बिल्कुल हो सकता है। देखिए जैसे मैं बोल रहा हूँ कि फाउंडर इफेक्ट में क्या हुआ कि यहाँ पे दो या तीन तरह के जीनोटाइप रहे होंगे, लेकिन यहाँ पे इनको छोड़ के यहाँ पे कहीं ना कहीं उनका जीन फ्रीक्वेंसी या एलीलिक फ्रीक्वेंसी ही चेंज हो रही है, है ना। जिस तरह से आप ऐसे बोल रहे हो कि जेनेटिक ड्रिफ्ट में नेचुरल कैलामिटी कुछ तो भी हो गई थी, तो ओरिजिनल पॉपुलेशन तो ये थी इस आइलैंड की, लेकिन अब क्या हुआ कि ये वाले पूरे के पूरे मर गए, एक ही टाइप के बच रहे। तो दिस इज फाउंडर इफेक्ट कहीं ना कहीं कोरिलेट करता है बेटा जेनेटिक ड्रिफ्ट से भी, या फिर जेनेटिक ड्रिफ्ट को ही आप बॉटलनेक इफेक्ट या फिर सिवाल राइट इफेक्ट बोल सकते हो। वेरी क्लियर, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं कोरिलेट करते हैं क्योंकि जीन्स की जो एलीलिक फ्रीक्वेंसी है वो गड़बड़ हो रही है, और आपको पता है बेटा कि जेनेटिक ड्रिफ्ट हुआ तो ये कहीं ना कहीं evolution को शो करेगा, क्योंकि हार्डी विनबर्ग का इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल इसको फिर से देख लेते हैं। मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पे ये जो थे ए वाले जो थे इनकी जीन फ्रीक्वेंसी थी, एलीलिक फ्रीक्वेंसी थी 0.6 और इनकी थी 0.4, तब जाके ये 1 हो रहा था। वेरी क्लियर। लेकिन जेनेटिक ड्रिफ्ट हुआ, ये 0.4 वाले मर गए, तो P plus Q is equal to 1 हो पाएगा क्या? नहीं होगा, because P plus Q is equal to 0.6 हो जाएगा। ये वाले तो मर गए ना भाई साहब। वेरी क्लियर बेटा, ठीक है। तो इसी चीज को अपने को याद रखना है, ठीक है। इसके ऊपर mcq आएँगे, मैंने आपको अगर याद है तो इसमें बहुत सारे mcq देखे रखा है बेटा, ठीक है। आज मैं आपको ट्रूमैन्स बुक के पूरे mcq दे दूँगा, ठीक है। ट्रूमैन्स की जो बुक है ना उसके सारे mcq दे दूँगा मैं फोटो निकाल के आपको, ठीक है। आ, चलिए तो अब आ चुके हैं बेटा आइसोलेशन पे अपन, ठीक है। आइसोलेशन को भी एक बार पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको ये बहुत अच्छे से बता चुका हूँ आइसोलेशन कैसे होता है या फिर स्पीसिएशन का फॉर्मेशन कैसे होता है। मैंने आपको बताया था बेटा एलोपैट्रिक स्पीसिएशन। कौन बताएगा? Tarul, what do you mean by allopatric speciation?
Allopatric. Tarul is there? Tarul आया क्या रे बाबा? Vineet, what do you mean by allopatric speciation? हम्म, पता है एलोपेट्रिक क्या होता है? हम्म, हाँ बरोबर है। जैसे मैंने आपको बताया था ना बेटा कि ये एक डार्विन की फिंचेस मतलब आइलैंड है, ये आइलैंड है, तो ये ज्योग्राफिकली सेपरेट है एक दूसरे से। अब यहाँ की फिंच इधर नहीं जाने वाली, इधर की फिंच इधर नहीं जाने वाले। वेरी क्लियर। तब ज्योग्राफिकल आइसोलेशन जब आ जाता है तो उसमें आप ऐसे बोल सकते हैं ये एलोपेट्रिक स्पीसिएशन है, ठीक है। तो आइसोलेशन हो चुका है स्पीशीज का, है ना बेटा, तो इसी को अपन बोल सकते हैं। तो इसी के एग्जाम्पल है बेटा कि ज्योग्राफिकल आइसोलेशन होगा, रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन होगा। रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन मतलब फॉर एग्जाम्पल मैं बोल रहा हूँ कि can a mouse reproduce with an elephant? नहीं। Can a human reproduce with a dog and anything? ठीक है, नहीं कर सकते, क्योंकि कहीं ना कहीं उसमें बहुत सारे प्रॉब्लम आ सकते हैं। स्पर्म मॉर्टेलिटी हो सकती है। देखिए बहुत सारे प्रॉब्लम ये हो सकते हैं कि फॉर एग्जांपल दो अलग-अलग स्पीशीज है ना, तो सबसे पहले तो इसमें स्पर्म मॉर्टेलिटी होती है, स्पर्म मर जाएगा। स्पर्म मॉर्टेलिटी नहीं भी हुई तो आपको पता है बेटा कि जाइगोट का फर्टिलाइजेशन नहीं होगा, फर्टिलाइजेशन में प्रॉब्लम होती है। फर्टिलाइजेशन हो भी गया एंड जाइगोट फॉर्म हो भी गया तो जाइगोट मॉर्टेलिटी हो जाती है, मतलब जाइगोट मर जाता है। जाइगोट अगर बच भी गया एंड बर्थ देते समय उसको प्रॉब्लम होती है बेटा। देखिए आपको दिखाई है गैमेट मॉर्टेलिटी, फिर जाइगोट मॉर्टेलिटी होती है, फिर एम्ब्रियोनिक मॉर्टेलिटी होती है। और अगर इन सब कारणों के बाद भी अगर वो इंडिविजुअल बच गया, वो इंडिविजुअल बन गया, फॉर एग्जाम्पल मैं बोल रहा हूँ कि एक है, उम, एक डॉग है एंड एक ह्यूमन बीइंग है, तो इनका अगर फर्टिलाइजेशन हुआ भी, अगर मैन के फर्टिलाइ-, अ, एग चले, अ, जो स्पर्म है चले भी गए एक फीमेल डॉग में, तब भी इसके फर्टिल-, अ, जो स्पर्म है वो मर जाएँगे, अ, जाइगोट बना नहीं पाएँगे। वेरी क्लियर बेटा। तो यही सारी चीजें यहाँ पे दी है कि रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन है। इवन जो इनके सेक्स ऑर्गन्स होते हैं वो भी अलग-अलग होते हैं बेटा। इसमें एक और चीज होती है, ब्रीडिंग टाइम अलग-अलग होता है। फॉर एग्जाम्पल मैं बोलूं कि ये ट्री फ्रॉग है, एक है ट्री फ्रॉग।
ठीक है, हाइला वगैरह जो रहते हैं ना, ट्री फ्रॉग, एंड एक है नॉर्मल फ्रॉग, ठीक है बेटा। तो आपको पता है ये जो नॉर्मल फ्रॉग है ये ट्री पे तो जाके रहेंगे नहीं, एंड इनका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पॉसिबल नहीं है, ठीक है बेटा, ना ही ये इधर नीचे आने वाले हैं क्योंकि ये ट्री पे ही रहते हैं और ये जमीन पे रहते हैं। दूसरी एक बात हो सकती है बेटा कि जैसे मैं बोलूं कि जो इनका जो, अ, ब्रीडिंग पीरियड होता है, फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ कि ब्रीडिंग पीरियड, अ, किसी फ्रॉग का है नवंबर एंड दूसरे फ्रॉग का जो ब्रीडिंग पीरियड है वो है सितंबर। ये इसी टाइम पे एक्टिवेट होते हैं, इनके गोनाड जो इसके जो सेक्स ऑर्गन है इसी टाइम पे एक्टिवेट होते हैं और इनके नवंबर में एक्टिवेट होते हैं। मतलब ये तो अलग-अलग स्पीशीज के फ्रॉग है, फ्रॉग ही प्रजाति है, लेकिन ये क्या आपस में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर सकते हैं क्योंकि ब्रीडिंग टाइम अलग-अलग हो चुका है, है ना बेटा। तो बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम होते हैं, अ, बहुत सारे अलग-अलग ऑर्गेनिज्म में टू हैव सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ठीक है। एंड अगर उनमें हो भी गया वो सारी चीजें तब भी जाइगोट मॉर्टेलिटी होगी, स्पर्म मॉर्टेलिटी होगी, गैमेट मॉर्टेलिटी होगी। एंड इसके बाद अगर गलती से वो बच भी गया तो यहाँ पे अप्लाई होगा बेटा मेयर्स लॉ। क्या अप्लाई होगा? Mayer's law. Mayer law ये बोलता है कि अगर आप नेचर के खिलाफ जाओगे, दो अलग-अलग स्पीशीज का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर पाओगे तो बहुत सारी प्रॉब्लम होगी। नंबर एक गैमेट मॉर्टेलिटी, फिर नंबर दो जाइगोट मॉर्टेलिटी, ठीक है, स्पर्म मॉर्टेलिटी, ठीक है। हाई अगर ये सबसे भी बच गया और वो जिंदा रह गया तो वो हाइब्रिड स्टराइल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हाइब्रिड हो जाएगा स्टराइल। एंड इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल पता है क्या है? इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है बेटा म्यूल। क्यों? क्योंकि आपको पता है म्यूल जो है, mule is a combination of male donkey and female horse. इसमें ये चलो बच्चा प्रोड्यूस कर भी लिया, लेकिन वो क्या हो जाता है बेटा? वो हो जाता है स्टराइल, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्लियर कट यहाँ पे लिखा है sterility, hybrid sterility and breakdown in the next generation, F two generation, ठीक है बेटा। तो इसी तरह की सारी चीजें आती है बेटा आइसोलेशन में। ये इतना ही पेज अभी अपना बचा हुआ है बेटा। इसके बाद अगर आप देख पाएंगे तो अपना, अ, ये जो है ना geological time and brief account of evolution वो हो, है, तो ये तो अपन ऑलरेडी अच्छे से कर चुके हैं। एंड इसके बाद सिर्फ फिर क्या चालू हो रहा है, ह्यूमन evolution, ठीक है। तो ह्यूमन evolution अपन, अ, नेक्स्ट क्लास में चालू कर लेंगे बेटा, ठीक है। क्या बोल रहा है Tarul? Female donkey and male horse can produce mule और नॉट. हो सकता है उसका भी कॉम्बिनेशन है, लेकिन मोस्ट कॉमन जो म्यूल बनता है ना बेटा, that is also a mule, लेकिन इस इतना उसमें ऐसा बोल सकते हैं ना आपकी जो, अ, फर्टिलाइजिंग पावर नहीं होती उनमें। मतलब अगर एक फीमेल डोंकी है एंड मेल हॉर्स है तो इसका जो आने वाला म्यूल है इसमें हाइब्रिड मॉर्टेलिटी ज्यादा पाई गई है, मतलब वो सरवाइव नहीं कर पाता है। लेकिन अगर फीमेल, हाँ बोलो।
बोल, बोलो। हिनी, हिनी बोलते हैं उसको। आ, जो तू बोल रही है म्यूल एंड हिन्नी, ये हिन्नी किसका है लेकिन? हम्म हम्म, मेल हॉर्स, अच्छा, तो इसमें क्या फीचर्स होते हैं कुछ? हाँ क्या, एक सेकेंड मैं देखता हूँ बेटा, कहाँ पे लिखा हुआ था बेटा? इसी में लिखा है क्या? स्पीशिया, ठीक है ना, अभी आ जाएगा, इसको पढ़ने लगाता हूँ मैं, फिर देखते हैं क्या क्या निकलता है उसमें से, ठीक है। चलो अनिशिका इसको पढ़ लो बेटा, देखते हैं इसमें क्या आता है। तो सभी लोग ध्यान दीजिए बेटा इसमें। हाँ मैं समझ गया, लेकिन स्टार्टिंग से पढ़ते हैं, उसको आने दो, पढ़ो तब तक तुम ये यहाँ से पढ़ो पहले, क्योंकि अपने पास टाइम कम बचा हुआ है। आइसोलेशन से पढ़ो बेटा, ठीक है। हम्म हम्म हम्म। ठीक है बेटा, देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है, सबसे पहले तो ज्योग्राफिकल आइसोलेशन होगा। मैं आपको एक बात बता देता हूँ, एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है कि जो अमेरिका में बहुत एक पहाड़ी है एंड जिसके बीच में से ना एक नदी बहती है। ओरिजिनली वो एक ही आइलैंड था, लेकिन अब बीच में ड्यू टू नेचुरल कैलामिटी एक बहुत बड़ी खाई बन गई है एंड यहाँ इसके बीच में से ना एक आप ऐसे बोल सकते हैं नदी जा रही थी। अब यहाँ पे जो स्क्विरल थी एंड यहाँ पे जो स्क्विरल थी एक्चुअली वो ओरिजिनली एक ही जैसी थी, लेकिन धीरे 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 ये स्क्विरल की जो पॉपुलेशन है वो आपस में ही इंटरब्रीड करती रही, क्योंकि स्क्विरल उड़ के इधर तो नहीं जाने वाली थी। वेरी क्लियर बेटा? तो इसकी वजह से आप ऐसे बोल सकते हो कि यहाँ की जो स्क्विरल बनी थी वो अलग हो गई थी एंड इधर की जो स्क्विरल बनी थी वो अलग ही थी, दो अलग अलग स्पीशीज बन गई थी। लेकिन यहाँ पे पढ़ने जो यहाँ पे जो बर्ड्स थे, बर्ड्स की स्पीशीज एक जैसी ही थी। मतलब इस जो ये था, ये जो जगह थी बेटा, यहाँ पे भी सेम तरह की बर्ड्स थी एंड इधर भी सेम तरह की बर्ड्स अवेलेबल थी। क्यों? क्योंकि बर्ड्स इधर उड़ के सेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर सकती थी एंड इधर वाली बर्ड्स भी इधर आके सेक्सुअली रिप्रोड्यूस कर सकती थी, क्योंकि बहुत पास थे। ठीक है बेटा, इसलिए इसको आप याद रखेंगे कि ये ज्योग्राफिकली सेपरेट किसके लिए हो गया, ये ज्योग्राफिकली सेपरेट हो गया था सिर्फ और सिर्फ स्क्विरल के लिए। वेरी क्लियर, ठीक है। इसका एक और एग्जांपल था बेटा डार्विन की फिंचेस, ज्योग्राफिकल आइसोलेशन था। आपको पता है कि इधर वाली फिंच इधर नहीं जा पा रही थी क्योंकि गैप बहुत ज्यादा था। वेरी क्लियर, ठीक है। तो वो इधर ही रहेगी एंड वहां पे उसने इंसेक्ट खाना चालू की, ये वाली जो थी इसने फ्रूट खाना चालू की। वेरी क्लियर, ठीक है। तो इसके बाद आता है बेटा रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन। इसमें आपको एक बात याद रखना है, मेयर, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है मेयर, मेयर बोलता है कि दो अलग-अलग स्पीशीज का अगर आप रिप्रोडक्शन करोगे तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। इसमें pre mating and post mating problem हो सकती है, ठीक है। तो रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन दो हिस्सों में कराया गया है। प्री मेटिंग, प्री मेटिंग मतलब रिप्रोडक्शन के पहले, मेट के पहले क्या प्रॉब्लम हो सकती है, स्पर्म उस टाइम पे नहीं हो सकता है, या फिर ऐसा बोल सकते हो कि इसका ब्रीडिंग टाइम अलग होगा, ये अक्टूबर में एक्टिव होता है, वो नवंबर में एक्टिव होता है। दूसरी जो बात है, हो सकता है कि जो मैकेनिकल प्रॉब्लम हो, मतलब एक हाथी के जो सेक्स ऑर्गन है वो अलग है, एक चूहे के जो सेक्स ऑर्गन है वो अलग है, मैकेनिकल प्रॉब्लम आ रही है बेटा, ठीक है। हैबिटेट प्रॉब्लम भी आ सकती है। अगर मैं बोल रहा हूँ कि एक ट्री फ्रॉग है एंड एक जो है वो नॉर्मल फ्रॉग है, तो ये जो नॉर्मल फ्रॉग है वो टी पे, ट्री पे नहीं चढ़ेगा एंड ये वाला उधर नहीं आएगा, ठीक है। तो अलग-अलग तरह के प्री मैटिंग प्रॉब्लम है। पोस्ट मैटिंग प्रॉब्लम क्या है, चलो इन दोनों ने अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर भी लिया तो क्या हो जाएगी, गैमेट मोर्टेलिटी हो जाएगी, ठीक है। अगर गैमेट मोर्टेलिटी नहीं हुई तो जाइगोट मोर्टेलिटी हो जाएगी, जाइगोट मोर्टेलिटी नहीं हुई तो जो आने वाला जो है एफ टू जनरेशन में जो बच्चा आएगा वो स्टराइल हो जाएगा। तो ये किसका लॉ है बेटा, ये मेयर लॉ है कि अगर आप नेचर के खिलाफ जाके दो अलग-अलग स्पीशीज का सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर रहे हो तो आने वाला जो बच्चा है वो तो जिंदा नहीं रहेगा, और जिंदा रह भी गया तो क्या हो जाएगा, स्टराइल हो जाएगा। वेरी क्लियर, ठीक है बेटा। चलिए तो इस चीज को भी आगे पढ़ लेते हैं अपन, ठीक है।
ये तो यहाँ तक तो हो गया था ना बेटा, ठीक है। तो prevents the inbreeding naturally by sympatric speciation, ठीक है, तो मैं आपको ये बता चुका हूँ, ठीक है। चलिए, पैरापैट्रिक, सिम्पैट्रिक याद आता है कि नहीं रे बाबा लोग, ठीक है। Allopatric, peripatric, parapatric and sympatric. Sympatric में आपको याद है मैंने आपको बताया था बेटा कि वो एक स्पेसिफिक, अ, चीजों को देख के ही, अ, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करना चाहता है, मतलब गोल्डन स्पैरो जो है वो गोल्डन स्पैरो के साथ ही रिप्रोड्यूस करना चाहता है, तो दैट वाज सिम्पैट्रिक स्पीसिएशन, ठीक है बेटा। तो ये सारी चीजें भी कंसिडर में ली जाती है, ठीक है। चलिए, तो अपन देखिए ये, ये जो है ना बेटा, ये सारी चीजें एलोपैट्रिक, पेरीपैट्रिक, सिम्पैट्रिक के, के तरह ही हो रहा है, ठीक है। चलिए, तो अपने पास बहुत कम टाइम बचा हुआ है, 10 मिनट में खत्म करने का है अपने को। चलिए, ये हो गया, यहाँ से, यहाँ से पढ़ो बेटा, यहाँ से रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन मैकेनिज्म, ठीक है बेटा। तो यहाँ पे वही बात बोली है कि अगर हो भी गया इनका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन तो गैमेट मॉर्टेलिटी हो जाएगी, मतलब स्पर्म उसकी वजाइना में जाके मर जाएगा, ठीक है। जाइगोट अगर उसने फर्टिलाइज कर भी दिया और जाइगोट बन भी गया तो जाइगोट मर जाएगा। एंड एम्ब्रियोनिक या लार्वल मॉर्टेलिटी, एम्ब्रियो में, एम्ब्रियो जो उसका बन जाएगा, एम्ब्रियो पता है ना आपको लार्वा स्टेज में, ठीक है, तो लार्वल भी मर सकता है। एंड अगर वो भी बच गया एंड अगर वो हाइब्रिड पैदा हो गया तो हाइब्रिड क्या हो जाएगा, स्टराइल हो जाएगा, स्टरिलिटी आ जाती है। यही एक इंपॉर्टेंट चीज है इसमें बेटा, ठीक है। चलिए, तो with that, uh, we have completed this. एक बार इस लास्ट लाइन को भी पढ़ लीजिए बेटा, ठीक है। नेचुरल सिलेक्शन यहाँ से पढ़ लो थोड़ा सा, ठीक है।
ठीक है, ठीक है। Mule and hinny both are sterile, ठीक है बेटा। तो ये देखिए दो अलग-अलग स्पीशीज है, लेकिन उन्होंने आपस में रिप्रोड्यूस किया, तो जिसकी वजह से क्या बना, म्यूल एंड हिन्नी, लेकिन बोथ, बोथ आर स्टराइल, ठीक है बेटा। अगर इसका डिटेल आपको चाहिए हिन्नी एंड म्यूल का तो मैं आपको बता दूँगा नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। इतना याद रखिए कि बोथ आर स्टराइल, ठीक है। हिन्नी कैसे बनी है, male horse stallion and female donkey से, ठीक है बेटा। चलिए तो अब आ चुके हैं बेटा स्पीसिएशन पे। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है जो अपन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। यहाँ पे देखिए बेटा एलोपैट्रिक स्पीसिएशन आता है, फिर सिम्पैट्रिक आता है, फिर पैरापैट्रिक नहीं दिया हुआ है यहाँ पे, पैरापैट्रिक भी होता है एंड पेरीपैट्रिक भी होता है, ठीक है। तो मैं आपको ये बहुत अच्छे से पढ़ा चुका हूँ, इसका वीडियो भी है बेटा अवेलेबल अपने, अ, यूट्यूब चैनल पे, तो आप देख सकते हैं इसको, ठीक है। एक बार रिवाइज कर देता हूँ, ठीक है, अगर किसी को याद नहीं होगा तो मैं आपको रिवाइज कर देता हूँ बेटा कि जो एलोपैट्रिक था, एलोपैट्रिक मतलब ज्योग्राफिकली सेपरेट थे। ये जैसे स्क्विरल थी यहाँ पे, ये दूसरे पहाड़ पे थी, तो यहाँ पे एक बैरियर था। इसका एक और एग्जांपल क्या है बेटा, डार्विन के फिंचेस, वो एक जगह से दूसरी जगह उड़ के नहीं जा रही थी, ज्योग्राफिकली वो सेपरेट थी, वो क्या था, एलोपैट्रिक। उसके बाद मैंने बताया था बेटा पेरी, पेरीपैट्रिक में मैंने क्या बताया था, पेरीपैट्रिक में ये बताया था कि ये हो गया इंडिया और यहाँ पे है पाकिस्तान, ये जा सकते हैं लेकिन जाते नहीं है, ठीक है। तो इसको अपन क्या बोलते हैं बेटा, पेरीपैट्रिक स्पीसिएशन, है ना। A small group of organisms separated from a large original population, और वहाँ पे फिर वो सेपरेट बन चुके हैं। अब ये कौन से कलर के हो जाएँगे, ये हो जाएँगे ग्रीन कलर के, है ना बेटा। तो इधर के लोग इधर नहीं आते, उधर के लोग इधर नहीं जाते, ठीक है बेटा। इसके बाद मैंने आपको बताया था पैरापैट्रिक। पैरापैट्रिक में क्या हुआ था, पैरापैट्रिक में एक ही जगह पे थे लेकिन वहाँ पे एक छोटा सा गंदा नाला कैक्टस का पेड़ था, एंड जिसकी वजह से इधर के इंडिविजुअल इधर नहीं जाते, इधर के इंडिविजुअल उधर नहीं जाते, ठीक है। जा सकते हैं लेकिन उनको लगता है कि मैं गंदा हो जाऊँगा या ऐसा कुछ हो जाऊँगा, ठीक है बेटा। एंड बहुत सारी प्रॉब्लम है, जा सकते हैं जाना नहीं चाहते, इसको क्या बोलेंगे, पैरापैट्रिक। उसके बाद मैंने आपको बताया था बेटा सिम्पैट्रिक। सिम्पैट्रिक में क्या बताया था, एक गोल्डन स्पैरो थी फीमेल, वो क्या चूज करती है, गोल्डन स्पैरो को ही चूज करती है, ब्राउन स्पैरो को नहीं करती है, येलो स्पैरो को नहीं करती है, ठीक है बेटा। तो उसके फूड हैबिट्स जब वो देखेगी या उसका कलर सारी चीजें देखेगी, इसको क्या बोलते हैं, सिम्पेट्रिक। एंड लास्ट जो सिलेक्शन था बेटा वो था आर्टिफिशियल। आर्टिफिशियल में मैंने आपको क्या बनाया था, अपन सिलेक्ट करते हैं, अपन बोलते हैं एक मेल हॉर्स लो, एक फीमेल डोंकी लो, एंड इसके बाद इनका ये कराओ तो अपने को क्या मिलेगा, हिन्नी मिलेगा या म्यूल मिलेगा। क्यों, अपन ने अपने फायदे के लिए बड़े-बड़े पहाड़ों जैसे एरिया में सामान ढोने के लिए उसको बनाया है, है ना। क्लियर, समझ गया बेटा। तो ये होता है स्पीसिएशन। चाहिए क्या ये रीड आउट कर दूं? चलो ये भी रीड कर लो फटाक से, इसके बाद अपना हो चुका है पूरा, ठीक है। क्योंकि इसके बाद क्या हो रहा है बेटा, इसके बाद स्टार्ट होगा आपका ब्रीफ अकाउंट ऑफ evolution, और ये मैं पढ़ा चुका हूँ ऑलरेडी, ठीक है। ब्रीफ अकाउंट ऑफ evolution के बाद क्या है, ब्रीफ अकाउंट ऑफ evolution के बाद स्टार्ट, स्टार्ट होगा बेटा ओरिजिन ऑफ ह्यूमन, ठीक है। तो ये जो है ये एक क्लास में हो जाएगा, बस अपना एक क्लास का बचा हुआ है origin of, origin and evolution of human, ठीक है। ये लास्ट क्लास में रहेगा बेटा, ठीक है। इसको भी एक बार पढ़ लीजिए। इसके बाद अपन, अ, mtgfingertips, ठीक है, mtgfingertips के mcq करेंगे, इसके बाद ट्रूमैन के mcq करेंगे एंड आपके शीट के mcq करेंगे एक एक दिन में। अगर आप एक्स्ट्रा टाइम दे पाए तो बहुत अच्छी बात होगी। कितने लोगों को चाहिए कि मैं mcq भी कराऊं या स्किप कराऊं mcq, बताइए। How many of you want mcq? नहीं तो मैं स्किप करा के फिर ह्यूमन रिप्रोडक्शन भी स्टार्ट करा सकता हूँ, आपकी इच्छा, क्योंकि ट्रूमैन बुक आपके पास होगी नहीं जहां तक मेरे को पता है। Vineet is saying yes sir चाहिए हमको, ओके बेटा, और, और किसको चाहिए? ओके ओके ठीक है, ठीक है। क्या है वो प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी ना बेटा तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। मेरे ख्याल से तो ये पढ़ाने की जरूरत नहीं है बेटा, सिम्पैट्रिक पेरीपैट्रिक, इसको पढ़ लीजिए एक बार आप, ठीक है, क्योंकि टाइम भी अभी वो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। पढ़ना है क्या? चलो पढ़ो। तर, अ, निशिका पढ़ रहे बेटा जल्दी फटाफट।
ठीक है बेटा, यहाँ पे देखिए पॉलीप्लॉइडी को एक अलग ही वे में, मतलब जो सिम्पैट्रिक स्पीशिएशन है ना, उसको एक अलग वे में एक्सप्लेन करने की कोशिश किया है, पॉलीप्लॉइडी हो गई है। For, for example.
Watch me unfold.